महादेव की कृपा पाने के लिए कौन से ऐसे वो कार्य हैं जो सावन के महीने में करने चाहिए और कौन से कार्य सावन के महीने में नहीं करने चाहिए? हर शिव भक्त के मन में ये विचार आता है। हिंदू धर्म में सावन महीने का विशेष महत्व होता है। सावन का महीना देवों के देव महादेव भगवान शिव को अति प्रिय है। सावन मास में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा के साथ साथ सोमवार व्रत करने से मनोकामना पूरी होती है। सावन में शिव कैलाश त्याग कर भूलोक पर निवास करते हैं। हिंदू कैलेंडर के हिसाब से सावन का महीना पांचवा महीना होता है। इस महीने में भगवान शिव की पूजा की जाती है। कुंवारी लड़कियां योग्य वर के लिए भगवान शिव की पूजा करती हैं। साल 2022 में सावन का महीना 14 जुलाई से स्टार्ट होगा और 12 अगस्त तक रहेगा। तो चलिए जानते हैं कि महादेव की कृपा पाने के लिए कौन से वो कार्य हैं जो हमें सावन के महीने में करने चाहिए और कौन से कार्य सावन के महीने में नहीं करने चाहिए। सावन माह में हर सोमवार को व्रत रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। यह वैज्ञानिक दृष्टि से भी और धार्मिक दृष्टि से दोनों ही तरीके से लाभदायक होता है। इस पूरे महीने सोमवार को व्रत जरूर रखें। सावन मास का प्रत्येक सोमवार हर किसी मनोकामना की पूर्ति के लिए सबसे सर्वोत्तम माना गया है। सावन महीने में पूरे महीने रोजाना शिव मंदिर जाकर वहां पर शिव और पार्वती की पूजा जरूर करें। व्रत रखने वाले को महामृत्युंजय मंत्र का रोजाना कम से कम 108 बार जाप जरूर करना चाहिए। भगवान शिव की पूजा करते समय या जल अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप अवश्य करें। महादेव की कृपा पाने के लिए भगवान शिव को सावन के महीने में पंचामृत से अभिषेक जरूर कराएं। प्रत्येक सोमवार को सावन सोमवार व्रत कथा सुने। धतूरा और भांग भगवान शिव को अर्पित करें। मिट्टी के शिवलिंग बनाकर नियमित इनकी पूजा करें। सावन में दूध का दान जरूर करें, ये बहुत ही शुभ माना जाता है। सावन महीने में शाम के समय भगवान शिव की आरती पूजा जरूर करें। सावन महीने में अगर दरवाजे पर कभी सांड आ जाए तो उसे कुछ खाने को जरूर दें। सावन के महीने में कौन से ऐसे कार्य हैं जो हमें नहीं करने चाहिए? सावन के महीने में शरीर पर तेल नहीं लगाना चाहिए। कांसे के बर्तन में खाना नहीं खाना चाहिए। सावन के महीने में शिवलिंग पर हल्दी और सिंदूर ना चढ़ाएं। सावन के महीने में दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। सावन के महीने में भूल कर भी शराब, मांस, मछली या तामसिक चीज़ों का सेवन ना करें। भगवान शिव को केतकी का फूल भूल कर भी ना चढ़ाएं। इस महीने अदरक, मूली, बैंगन, लहसुन, कढ़ी, गन्ने का जूस, मिर्च, प्याज आदि चीज़ों का सेवन करने की मनाही होती है, क्योंकि भगवान शिव को ये चीज़ें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो सावन महीने में इन चीज़ों का त्याग ज़रूर करें। मासिक धर्म के दौरान महिलाएं शिवलिंग की पूजा ना करें। सावन महीने में संभोग करें या नहीं, ये प्रश्न भी कई बार हमारे दिमाग में आता है। तो जो लोग सावन का व्रत करते हैं तो सोमवार के दिन आपको संभोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि व्रत करने वाले व्यक्ति का नाता भगवान शिव के साथ जुड़ा होता है। तो इस दिन ये कार्य करने से ज़रूर बचें। अगर संभव हो तो दाढ़ी ना बढ़ाएं। सावन महीने में घर परिवार में किसी भी प्रकार का लड़ाई झगड़ा ना करें। सोमवार व्रत को भूल कर भी बीच में ना तोड़ें। ऐसा करना शिव पुराण में गलत माना गया है। अगर आप पूरे दिन का व्रत नहीं रख सकते हैं तो एक समय आप फलाहार ज़रूर करें। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ दी गई जानकारी आप सबके लिए लाभदायक होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें, ताकि समय समय पर आपको हमारी वीडियो मिलती रहे। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।